मानव और दानव में क्या अंतर है? आज यही मेरा चैनल का टॉपिक है। मैं एक Satyugi हूँ। Satyugi वो होता है जो अधर्म क्षय धर्म जय के पथ पर कर्मरत होता है और उस प्रकार कर्मरत रहने के बाद वो दूसरों को Satyugi बनने के लिए प्रेरित करता है। तो आप समझ गए होंगे मेरा जीवन क्या रहा था और मैं किस लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। सभी लोग अपने आप को मानव बोलते हैं, मनुष्य बोलते हैं, लेकिन क्या हम सच में मनुष्य हैं? मैंने सालों पहले एक फिल्म बनाया था, माई कर्मा, कोलकातार काली, जिसमें जिस फिल्म को बहुत सारे इंटरनेशनल अवार्ड्स मिले थे, बहुत अच्छी तरह से उस फिल्म को बनाया था। उसमें मैंने अपने जीवन का पहला बांग्ला गाना लिखा था। उसको मैं हिंदी में बोलता हूँ कि मैं मानव होने का दावा करता हूँ, लेकिन क्या मैं सच में मानव हुआ हूँ? मानव हूँ? मैं सिर्फ मेरा, मैं, मुझे, मुझको, इन सब में ही खोया रहता हूँ, लेकिन मानवता को, मानव होने को, मनुष्य होने को समझ नहीं पाता हूँ। इस फिल्म का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इस गाने का भी लिंक दे दूंगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम कलयुग से सतयुग की तरफ जा रहे हैं, इसलिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आजकल ऐसा हुआ है कि मानव और दानव सब ऐसे हो गया, जैसे कि संगम में जब जमुना, गंगा और, अम, सरस्वती और पहले भी भागीरथी और दूसरे जो नदियां मिलती हैं वो जब कलकत्ता तक आती है तो सब एकदम एक हो जाती है और गंगा बन जाती है, हुगली बन जाती है, क्या-क्या नाम हो जाता है, लेकिन उसमें वो सब अलग-अलग नहीं रहता है। तो अभी इस घोर कलयुग में भी यही हुआ है। मानव और दानव, लोग दानव का काम करते हैं, दानव के मान्यताओं को मानते हैं और अपने आप को बड़ा मनुष्य मानव समझते हैं, कहते हैं कि हम बड़े आदर्श मानव हैं। लोग अधर्म को मानते हैं और अपने बोलते हैं कि हम ध-, हम तो धार्मिक हैं। लोग अब्रह्म को मानते हैं और कहते हैं कि हम ब्रह्म के पथ पर चल रहे हैं, हम ब्रह्म को मानने वाले हैं। लोग इस तरह से दानव संस्कृतियों पे अपने जीवन को चलते हैं, इसका खून करो, उसको मार डालो, अपना ये करो, वो करो, इस तरह से करते हैं, लेकिन अपने आप को बड़े धार्मिक समझते हैं, अपने आप को धर्म के पथ पर चलने वाले मनुष्य समझते हैं, क्योंकि ये जो अंतर था मानव और दानव में, वो अंतर इतना धूमिल हो गया है कि अभी हम शीशे के सामने जब खड़े होते हैं, अपने आप को जैसा देखते हैं, लोग सोचते हैं हम गोरे हैं तो हम बड़े अच्छे देवता या बड़े अच्छे दानव नहीं मानव हैं, और हम काले हैं या फिर हम इस तरह से हैं तो हम राक्षस हैं, हम दानव हैं, इस तरह से सोचते हैं। लेकिन मानव और दानव का जो परिचय है वो आपके शारीरिक नहीं है, वो आपके, आप जिस, आप जो, जिस जैसे आप चलते हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो इस वीडियो में मैं एक चीज बोलूंगा, मानव और दानव में सबसे बड़ा अंतर है कि दानव स्वार्थी होता है, निज स्वार्थ में डूबा होता है। वो निज माने अपना, अपना परिवार का, अपने बीवी हस्बैंड का, अपने खून के बच्चों का, अपने फैमिली का, अपने दोस्तों का, अपना मैं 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 करते करते पूरा बकरी बन जाते हैं। पूरे दिन में आप खुद ही अपने आप को सवाल कीजिए कि आप एक दिन में कितना देर आप अपने लिए करते हैं, अपनों के लिए करते हैं या मानवता के लिए करते हैं, एक मनुष्य के रूप में निस्वार्थ होकर दूसरों के लिए करते हैं। जब एक मानव दिखने वाला इंसान निस्वार्थ होकर अपने लिए नहीं, अपने लिए ना करके, अपने आप को वंचित करके भी दूसरों के लिए करता है, तभी वह मानव बनता है, मनुष्य बनता है। मैं जानता हूं मैं जो बोल रहा हूं ये एकदम लोगों को पसंद नहीं आएगा, लेकिन इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि अभी कलयुगांत के समय अगर आप मानव मनुष्य नहीं बनते हैं और उसको नहीं करते, जैसे पिछले वीडियो में मैंने कहा था वो अलग-अलग लेवल के जो होते हैं, अगर आप नहीं करते हैं तो आपका क्षय होना अनिवार्य है, होगा ही। कोई मानव आपको नहीं मारेगा, कोई स्वार्थी दूसरा स्वार्थी इंसान आपको क्षय करेगा, या दूसरा स्वार्थी दानव आपको आपका क्षय करेगा, या भगवान है तो, धर्म है तो। अभी ऐसा वक्त बहुत जल्दी आ रहा है जब अधर्म क्षय होगा ही।
दानवों द्वारा या कुदरत के द्वारा, नेचर के द्वारा या किसी भी तरह से अधर्म क्षय होगा। आप अधर्म करके नहीं बच सकते हैं। वो समय समाप्त हो रहा है जब आप अधर्म करके आप बंदा ये बिंदास है बन के रह सकते हो। नहीं, आप नहीं रह सकेंगे। आपको धर्म के पथ पर चलना होगा हर रोज 24 घंटे, सातों दिन। इसका मतलब ये नहीं है जो कि आप ना खा के पूरा सब पूरा खिला दे लोगों को। 27 साल से मैं नहीं, सिर्फ हमारे Satyugi जित बहुत सारे जो भी हैं वो लोग भी, उनसे आप मिलेंगे तो आप देखेंगे जो कि वो एकदम स्वार्थी नहीं है, निज स्वार्थ में डूबे हुए नहीं रहते हैं। जबकि लोग बोलते हैं जो कि अरे बाबा वो ऐसे फैमिली से आया है, ऐसे फैमिली से आए हैं उन लोग, फिर तो इन लोग बहुत ही स्वार्थी होंगे। जैसे लोग बोलते हैं जो कि ब्राह्मण जो होता है बहुत ही स्वार्थी होता है, बहुत ही वो आ, सिर्फ अपना अपना सोचता है, अपने लिए ही करता है, इस तरह से सोचता है। आपने इस बार के इलेक्शन में भी देखा होगा किस तरह से हुआ है। बहुत लोग सोचते हैं मुसलमान अगर है तो फिर वो बहुत ही स्वार्थी है, दानव है। ब्राह्मण अगर है तो वो भी बहुत स्वार्थी है, दानव है। लेकिन ऐसा नहीं है। कुछ ये ब्राह्मण हो, मुसलमान हो, ये इनके ऊपर डिपेंड नहीं करता है, ये आपके अंतरात्मा पे डिपेंड करता है कि ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ये आपके सरनेम, टाइटल या गर्भ के ऊपर डिपेंड नहीं करता है। वो ज़माने लद गए जो गर्भ से कोई ब्राह्मण होता है, गर्भ से कोई मुसलमान होता है, गर्भ से कोई दलित होता है, वो ज़माने लद गए, वो ज़माने नहीं है अभी। और तो ये चीज़ आपको अच्छी तरह से समझना होगा। तो अगर आप मानव बनना चाहते हो तो आपका स्वागत है सतयुग में। अगर आप मानव नहीं दानव ही रहना चाहते हो तो मैंने ये वीडियो किस लिए बनाया है? दानवों को मानव के पथ पर लाने के लिए और मानवों को ये समझाने के लिए कि चलो करते हैं साथ में मिलकर और क्या कर सकते हैं। मैं तो आपको सब्सक्राइब करने के लिए, सब करने के लिए नहीं बोल रहा हूं, मैं आपको सिर्फ यही बोल रहा हूं कि आप इस वीडियो को दूसरे के पास ले जाएं।
क्योंकि ये ऐसा टॉपिक है जो लोग नहीं सुनना चाहते हैं, लेकिन आप भी तो समझते हैं ना कितना ज़रूरी है सुनना, कितना ज़रूरी है। क्या अधर्म का हर समय जीत होना चाहिए? क्या कोई पॉलिटिशियन जो इतना चोरी करता आ रहा है, कई दशकों से चोरी करता आ रहा है, पीढ़ी दर पीढ़ी से, क्या उन्हें, उन पॉलिटिशियन को या उन सेलिब्रिटी को या उन लोगों को वैसा ही करप्शन, वैसा ही खराब, वैसा ही अधर्म, वैसा ही दानवता करते रहना चाहिए? क्या बदलाव नहीं होना चाहिए? क्या अच्छाई की तरफ नहीं जाना चाहिए? यही तो है सतयुग। आपको और हमको दोनों को मिलकर लाना है। प्रणाम।